आज मैं कुछ ऐसे तीन लक्षण बताने वाली हूँ जिससे आप ये पता लगा सकती हैं कि ovary में अंडे नहीं बन रहे हैं, क्योंकि अगर अंडे नहीं बनेंगे तो आप कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगी। तो कुछ ऐसे तीन लक्षण जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपको ovary में अंडे बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं। इसमें सबसे पहला पॉइंट है कि अगर आपका वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, अचानक से ही तेज़ी से बढ़ने लगा या अचानक से ही तेज़ी से कम होने लगा, तो अगर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है या तेज़ी से कम हो रहा है, मतलब कि अगर आपका जो नॉर्मल रूटीन है वो सेम चल रहा है, कुछ भी चेंजेस नहीं हुए उसमें, उसके बावजूद आपका वेट तेज़ी से बढ़ने लगा या तेज़ी से घटने लगा, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर के अंदर जो हार्मोन है वो बैलेंस नहीं है और वो हार्मोन हो सकता है थायराइड हार्मोन। थायराइड हार्मोन अगर नॉर्मल नहीं है तो ये दो तरह का होता है, इसमें एक में आपका वेट बढ़ सकता है, एक में अचानक से घट सकता है। तो अगर अचानक से ऐसा हो रहा है तो आप अपना थायराइड ज़रूर चेक कराएं और इसकी वजह से हो सकता है कि आप प्रेग्नेंट ना हो पा रही हूँ, आपके ovary में अंडे सही से ना बन रहे हों। और अगर ऐसा है तो आप घरेलू उपाय में धनिया का पानी पी सकती हैं। आप रात में धनिया को एक कप गर्म पानी कर लें और उसके बाद उसी पानी में एक चम्मच धनिया डाल दें। वो अच्छे से रात भर में उसका जो भी उसकी क्वालिटी, जो भी उसके गुण हैं वो सब उसमें आ जाएंगे और सुबह आप इसको खाली पेट पी लें। आपको लगातार इसको करना है आ, कुछ कुछ महीनों तक। उसके बाद आप फिर से अपना थायराइड चेक कराएं और उम्मीद करती हूँ कि आपका थायराइड उससे नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन इसके साथ ही साथ आपको अपने खान पान में भी बदलाव करने पड़ेंगे। आपको चावल है, आलू है या सोयाबीन वाले जो प्रोडक्ट होते हैं वो है, आपको जो भी बंद गोभी है, पत्ता गोभी, इस तरह के जो प्रोडक्ट होते हैं, अगर थायराइड है तो उसको आपको नहीं लेना चाहिए क्योंकि इससे थायराइड और ज़्यादा ना गड़बड़ हो जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और जो दूसरा पॉइंट है वो है आपके चेहरे पर अगर फेशियल हेयर आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा बाल आ रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में जो पुरुषों का हार्मोन होता है यानी कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, वो ज़्यादा डेवलप होने लगा है। तो अगर वो ज़्यादा डेवलप होने लगेगा, पुरुषों का हार्मोन एक महिला के शरीर में ज़्यादा डेवलप होने लगेगा, तो उससे ovary में अंडे नहीं बन पाएंगे और जब अंडे नहीं बन पाएंगे तो आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगी। तो अगर ऐसा है, आपके शरीर में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का निर्माण ज़्यादा हो रहा है, आपके चेहरे पे फेशियल हेयर ज़्यादा आ रहे हैं, तो उसके लिए आप अपनी डाइट को तुरंत चेंज कर दें और आप उसके लिए वीट ग्रास जूस का यूज़ कर सकती हैं। डाइट में चेंज करने के साथ, पूरे डेली रूटीन को चेंज करने के साथ साथ वीट ग्रास जूस का सेवन करें सुबह खाली पेट। और उसके अलावा जो आखिरी जो अगला लक्षण है वो ये है पीरियड या तो बहुत कम आना या तो बहुत ज़्यादा आना, पीरियड एकदम डिस्टर्ब हो जाना। तो अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो इसका मतलब भी है कि आपके शरीर में कुछ चीज़ें सही नहीं हैं। हो सकता है आपकी ovary सही से वर्क नहीं कर रही है, हो सकता है आपको फाइब्रॉइड हो, हो सकता है आपको cyst हो। तो ये सारी समस्याएं हो जाती हैं तो आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाती हैं, ovary egg सही से नहीं बना पाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अजवाइन की धूनी ले सकती हैं आप। आप अपने पेट के नीचे वाले हिस्से पे कैस्टर ऑयल की मसाज करें और उसके बाद सिकाई करें और साथ ही साथ आप सुबह आप खाली पेट दालचीनी की चाय पी सकती हैं, इससे भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा।